आज की इस वीडियो में बात करेंगे Vivo T2 Pro 5G के बारे में।
इस फ़ोन का आज मैं आपको आफ्टर वन मंथ रिव्यू देने वाला हूँ। तो ये फ़ोन जब मैंने नया परचेस किया था तो फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट था और अभी फ़ोन मैं ले चुका हूँ और इसमें मैंने पुराने फ़ोन से सभी डेटा वगैरह ट्रांसफ़र कर लिया है, जैसे कि फ़ोटोज़, वीडियोज़। फ़ोन मेरा फ़ोन मेमोरी मेरा जो है पूरा फुल हो चुका है और इसी के साथ साथ जैसे कि आपको पता होगा मुझे बहुत सारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना रहता है, बहुत सारा एप्लीकेशन मेरे फ़ोन में पड़ा हुआ रहता है। इसी के साथ साथ गूगल क्रोम में भी बहुत सारा पेजेस खुला हुआ रहता है। तो फ़ोन जो है अभी बहुत ही अच्छा चल रहा है, पहले से थोड़ा सा स्लो हुआ है लेकिन बिंदास स्मूथ चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रहा है। जस्ट फ़ोन में थोड़ा सा जो हीटिंग इशू है वो आ चुका है, क्योंकि फ़ोन में जब भी हम हैवी गेमिंग वगैरह करते हैं या फिर कोई हैवी काम करते हैं तो फ़ोन में हीटिंग इशू आना तो बनता है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, सभी चीज़ें को ऑफ करके रख लेता हूँ जब भी मैं फ़ोन यूज़ नहीं कर रहा हूँ। बाकी फ़ोन बहुत ही बढ़िया चल रहा है, आफ्टर वन मंथ में फ़ोन को क्या ही हो जाता है। तो फ़ोन ले रहे हो तो अच्छा ही है, फ़ोन ले सकते हो। तो हाँ यार, आज के लिए बस इतना ही।